अगर आपके लेप्टॉप या कंप्यूटर में इस तरीके से नो कनेक्शन असार अविलिबल शो होता है जबकि आपके फॉन में होट लेकिन कर भी इसमें जो है वाइफान नहीं होता है या आपका लैप्टॉप ये वाइफाइस से नहीं हो रहा है कनेक्ट तो इस वीडियो को एंट तक देखना इस वीडियो में कुछ ऐसे स्टेप्स के हम बात करेंगे जो जिससे आपके यह प्रॉब्लुम जाएगी और इनम जाना है इसमें आपको सेटिंग में जाना है और इसमें आपको यहां से जो सेटिंग से इसकी उसको आपको रिसेट या रिस्टोर जो है अपर बात करें उन सेटिंग को कर देना है डिफॉल्ट पर ठीक है फिर अपलाए और ओकी अब इसी में आपको एक आप्शन दिखेगा यहां पर यहां देख सकते हैं Device Manager का इसमें आना है और Device Manager में यहां पर आपको Wireless Adapters का Option मिलेगा इसमें आपको wireless adapter को Select करना है और इसमें आपको इसको जो है यहां पर Option दिखेंगे अपडेट का इसपर जाना है और इसमें यहां पर सर्च automatically इस option में जाना है तो यहां पर यह search होगा और अगर आपके show होता इस तरीके का तो यानि की already install है अगर आपके option आता है तो आपको उसको install कर देना है ठीक है अब यहां से next जो step है वो यहां आप जो है इस पर जाना है नेटवर्क अले option पर इसमें आना है network settings को open करना है तो इसमें आप देख सकते हैं कि यह जो option है windows firewall इसमें आपको इसकी जो settings है उनको यहां से जो है restore कर देना है default पर ठीक है अगर आपके solve हो जाती इतने step के बार problem तो अच्छा है अगर फिर भी नहीं होती है तो यहां पर एक और option है हमारे सामने यहां देख सकते है इस option पर आना है ठीक है फिर इसमें आपको इस वाले option को select करना है और जो है यहां पर आपको इसको है जो एक बार यहां पर बात करें इस option को आपको disable कर लेना है और फिर इसको फिर से यहां से आपको इसको आप बात करें नेबल करना है ठीक है आप इसको आप बात करें डाइग्नॉस भी कर सकते हैं तो अब जो next step होगा यहां से वह आपको अपने phone को एक बार यहां से restart करना है ठीक है रिस्टार्ट होने के बाद आपको आना है और अगर आपके network शो हो जाए अब तो अच्छा है अगर फिर भी शोना हो तो next step के और हम जाते हैं तो यहां पर शो रहा है अभी तो तो इसको एक बार हम जो है इस wifi network से आपर बात करें जोड़ देते हैं connect कर देते हैं तो यह हो गया connect लेकिन अगर आपके नहीं हुआ है तो एंड तक वीडियो देखते रहें इसमें हम कुछ और options की भी बात करेंगे ठीक है कुछ आपके phone की ऐसी settings हो सकती है वह भी देख लेगे तो य पहले है यहाँ पर आपको इस wifi network को यहां से जो है disconnect कर देना एक बार और फिर आना है troubleshoot में और यहां से क्यों क्या यहाँ पर जो जो भी इस जो आपका laptop है इसमें यह option आ रहा है यानि की network शोर नहीं हो रहा है यह जो भी आ नेटवर्क से रिलेटर आ रही problem उसका यहां पर जो है solution हो जाएगा इसमें ठीक है तो जैसे कि यहां पर यहां पर जो हमने इस वाइफा नेटवर्क को यहां पर बात कर दिस्कनेक्ट किया था वो आटोमेटिकली कनेक्ट हो गया तो इस तरीके से जो भी प्रॉब्लम होगी शो हो जाएगी यहां पर तो वह आप एक option यह भी देख सकते अगर आपके प्रॉब्लम स्वाल नहीं होती तो इसमें शो हो जाएगा कि क्या प्रॉब्लम आ रही है ठीक है इसके लाब फॉर्म की सेटिंग्स में भी आपको देख लेना है पासवर्स ही है और इसको आपको देख लेना एपी बैंट को फाइफ गिगार्स पे ना हो टू